Hey guys welcome back to the new video दोस्तो 18,000 से लेकर के 20 लागे price phone पर अगर आप एक new phone बाय करने की सोच रहे है तो प्लीज आप हमारे इस वीडियो को लाज तक चरूर पूरी देख लेना आपके side-out community हो जाएंगे कि आपको इस price phone पर कौनसा phone purchase करना चाहिए आपके नहीं कौनसा phone best रहने वाला है तो दोस्तों मैं आपको उतादू यह phone आपने काफी रिचेगा के select किये हैं इन phone के अंदर आपको किसी feature को लेके compromise नहीं करना पड़ेगा यह phone अपनी brand value के साबसे अपने specs के साबसे अपने price phone के साबसे काफी better value for money है तो दोस्तों बिना time-based की video कर लेते हैं start और बात कर लेते हैं first phone के बारे में चो कि रहने बलना OnePlus की तरफ से OnePlus Nord C3 Light 5G दोस्तों इस phone के अंदर आपको काफे चे design देखने को मिल जाएगी की phone के अंदर आपको काफे चे process देखने को मिलेगा काफे चे feature देखने को मिल जाएगे बात कर लेते हैं phone की display के बारे में इस phone के अंदर आपको 6.72 इंचिस की IPS LCD देखने को मिलेगी जिसकी की तरफ स्मूथ करेगा 120 अचर का refresh rate 680 नीट्स की peak brightness 87.1% का skin to body ratio डिस्प्ले के अंदर को लेगलास का protection दिया गया है बात कर लेते हैं phone की chipset के बारे में phone के अंदर आपको OctaCocka Qualcomm Snapdragon 695 5G वाला highly processor देखने को मिलेगा चुकि 6nm के सायद आता है Android version 13 पर based है Oxygen OS 13.1 का expand देखने को मिल जाएगा 128 G प्लस 8 G व्रेम का basement दिया गया है phone के अंदर EFS 2.2 type की storage है man camera आपको triple step के साथ देखने को मिलेगा rare camera 108 megapixel का 2 megapixel का macro 2 megapixel का depth LED flash देखने को मिलेगी man camera के अंदर man camera साथ 1080p by 30p से maximum video record कर पा होगे selfie camera आपको single step के साथ देखने को मिलेगा 16 megapixel का 3.5 व्रेम का jack phone के अंदर दिया गया है storage speaker के साथ आता है USB की बात करें तो आपको type 3 देखने को मिलेगी 2.0 with OTZ connect phone के अंदर आपको side mounted fingerprint sensor देखने को मिल जाएगा 5000 mAh की battery है चुकि support करेंगी city 7 bat fast charging को 30 मिन में आप इस phone को 80% ED charge कर पा होगे बात कर लेते हैं phone के anti-score के बारे में इस phone का anti-score आपको 4 lakh plus around देखने को मिल जाएगा अब बात कर लेते हैं phone की build quality के बारे में phone के अंदर आपको back phone दोन पलास्टिक के देखने को मिलेंगे गिलास की production display के अंदर है 195 ग्राम का बेट है 8.3 mm की तिकनी से फानली बात कर लेते है phone की price के बारे में इस phone की price आपको 19,999 लुपीच देखने को मिल जाएगे आप फिलिप का डेना मोचान पजा करके check out कर सकते हो अब बात कर लेते हैं इस list के second smartphone के बारे में चुक की रहने वाला realme की तरफ से realme 10 pro 5G दोस्तों इस phone के अंदर आपको काफे चीव लेकिन design देखने को मिलेगी phone के अंदर आपको काफे चीव लेकिन देखने को मिल जाएगे बात कर लेते हैं phone के display के बारे में इस phone के अंदर आपको 6.72 इंचीज की IPS LCD देखने को मिलेगी जिसकी सिरिन को smooth क्राइगा 22,000 का refresh rate, 680 nits की peak brightness, 89.8% का skin to body ratio बात कर लेते हैं phone के chipset के बारे में phone के अंदर आपको octa clock or qualcomm snapdragon 695 प्रोस्तों देखने को मिलेगा जो की 6 nm के साथ आता है, android version starting पर based है, realme UI 4.0 का expense देखने को मिल जाएगा बात कर लेते हैं phone के variant के बारे में, यह phone आपको 28G plus 6G frame के base frame में देखने को मिलेगा UFS 2.2 type की storage है, man camera आपको dual setup के साथ देखने को मिलेगा, rear camera 208 megapixel का, 2 megapixel depth, LED flash देखने को मिलेगी man camera के अंदर man camera से आप 1080p by 30fps maximum video record कर पाऊगे, selfie camera आपको single setup के साथ देखने को मिलेगा, 16 megapixel का, 3.5 mm का jack phone के अंदर दिया गया है story speaker के साथ आता है, USB की बात के तो आपको tap से देखने को मिलेगी 2.0, phone के अंदर आपको side mount and finger print sensor देखने को मिलेगा 5 था हो जान में इसकी battery है, चोकि support करेगी 33 part fast charging को, 29 मिट में आप इस phone को 50% easily charge कर पाऊगी बात कर लेते हैं phone के end to score के बारे में, इस phone का end to score आपको 4 lakh plus around देखने को मिल जाएगा अब बात कर लेते हैं phone के build quality के बारे में, phone के अंदर आपको back frame दोने plastic के देखने को मिलेंगे glass के production display के अंदर है, 190 gram का weight है, 8.1 mm की थिकनी से है फानली बात कर लेते है phone के price के बारे में, ये phone आपको 20R के price बारे में पर देखने को मिल जाएगा इस phone को आप अपने need and beauty के आप से considerate कर सकते हो अब बात कर लेते हैं इस list के third and last phone के बारे में, चुकि रहने वाला Xiaomi की तरफ से Redmi K50i 5G, दूस्तों इस phone के अंदर आपको काफिची design देखने को मिलेगी इस phone के अंदर आपको car feature देखने को मिल जाएगा जिसक कि आप phone के अंदर अच्छे से gaming कर पाओगे, hardware के अच्छे से कर पाओगे, multitasking इसली कर पाओगे बात के लेते हैं phone की display के बारे में, इस phone के अंदर आपको 6.6 inches की double FSLC display देखने को मिलेगी चुकि 144,000 पर इसके साथ आती है, extra dandy support है, Dolby Vision की speaker देखने को मिलेगी इसे smartphone के अंदर, 500 needs की peak brightness, 85.1% का skin to body ratio, display के अंदर कोरी गोला के लाज 5 का production दिया गया है बात कर लेते हैं phone की chipset के बारे में, phone के अंदर आपको octa clock का media tag, dimensity, 8100 का highly powerful chipset देखने को मिलेगा चुकि 5 nanometer के साथ आता है, android version 12 पर based है, upgrade to android 13 देखने को मिले जाएगा, miui 14 का x-frame देखने को मिलेगा 118G plus 6G RAM का baseband दिया गया है phone के अंदर, UFS 3.1 type की storage है, man camera आपको tapa setup की साथ देखने को मिलेगा, rear camera 64 MP, 8 MP, ultra wide 2 MP macro, LED flash देखने को मिले की man camera के अंदर man camera से आप 4K Y30 पर से maximum media record कर पाऊगे, selfie camera आपको setup की साथ देखने को मिलेगा, 16 MP, 3.5 MP का jack phone के अंदर दिया गया है, storage speaker के साथ आता है, USB की बात के ने तो आपको tap से देखने को मिलेगी, 2.0 with OTC connect, phone के अंदर आपको side mount and fingerprint sensor देखने को मिलेगा, 5000 ATMS की बेंटी है, जो की support करेग 27 बाट fast charging को, 15 minutes में आप इस phone को 50% easy charge कर पाऊगे, बात कर लेते हैं phone की build quality के बारे में, phone के अंदर आपको 200 gram का bait देखने को मिलेगा, 8.9 mm की थिकनी से, finally बात कर लेते है, phone की price के बारे में, इस phone के price आपको 23,999 रुपीज देखने को मिल चाहेंगे, आप फिलिपका रड़ा मुझे आपको फशाकर के checkout कर सकते हो, तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आई हो, और इस phone को आपको ज़्यादा बैश्ट लगाओ, उस phone को आपने need and beauty के साब से considerate कर सकते हो, तो चलिए guys मिलते हैं next video में, तो तक के लिए आप अपना खायर रखेगा और थोड़ा सा हमारा भी को आपको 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